Hello student, welcome to my channel Yare Chemistry Classes यानी वाई सी सी। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। हाँ, तो इसके पहले मैंने आपको chemical bonding चैप्टर का स्टार्ट वीडियो दे दिया है, एक लेक्चर हो चुका है उसके ऊपर। आज हम लोग इस पर सेकंड लेक्चर दे लेके पढ़ेंगे, ठीक है। सेकंड है ये, आपको ध्यान रखना है, सीक्वेंस में पढ़ते चले जाएंगे हम लोग। ये सेकंड है हमारा, ठीक है। ऐसे वीडियो का प्लेलिस्ट मैं तैयार कर दूंगी आप लोगों के लिए जब कुछ वीडियो बन जाएगा तो, ठीक है। तो देखिए अब आज हम लोगों को, जैसे पिछले क्लास में हम लोगों ने फॉर्मेशन chemical bonding के बारे में जाना था कि क्या है, ठीक है, और क्यों होता है, क्यों बनता है chemical bond, ऐसा ज़रूरी ही क्यों है chemical bond का होना, ये हम लोगों ने पिछले क्लास में जाना, ठीक है। अब आज हम लोग जानेंगे कि chemical bonding होता है तो कितने तरीके का chemical bond होता है, क्या एक ही तरीके का होता है या कितने तरीके का होता है, क्या उसका फीचर्स है, ये सब चीज़ हम लोगों को अब जानना है, ठीक है। तो देखिए main types of chemical bond आप जानें कि mainly three types of chemical bond आपने पढ़ना है। एक तो पढ़ना है आयोनिक, या इसको दूसरा नाम भी दिया गया है electrovalent bond, ठीक है, आयोनिक या electrovalent bond. ये जो बनता है, ये एक सिंपली हम, मैं आपको थोड़ा सा ऐसे समझा दूं कि ये कैसे बनता है, by the transfer of electron, transfer of electrons. बस इतना सा ध्यान रखना है आपको कि ये आप जानते भी होंगे, आयोनिक या electrovalent bond by transfer of electron से बनता है। और नेक्स्ट कोवेलेंट बॉन्ड है हमारा, तो कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है, by the sharing of electron, by sharing of electrons, okay. तो ये हो गया एक छोटा मोटा, आप लोग इसका मतलब देख लिए कि क्या कैसे होता है, ठीक है। कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड, तो यहाँ पे देखिए ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है लेकिन है ये कोवेलेंट बॉन्ड है, यानी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन ही होगा। कोवेलेंट बॉन्ड का मतलब है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन ही होगा वहाँ पे, ठीक है ना। उसके बाद आपको अब क्या है कि ये पढ़ेंगे हम लोग कि किस तरीके स्पेशल केस हम लोग जब आगे आगे बढ़ते जाएंगे वहाँ वहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए इस चैप्टर में ये तीनों तो आपको पढ़ना ही है, पढ़ना बच्चों। कोवेलेंट बॉन्ड में भी बहुत टाइप्स है, polar covalent, non polar covalent, बहुत तरह का है, तो वो सबको यहाँ पे मैं, मैंने मेंशन नहीं किया है। वो जब कोवेलेंट बॉन्ड में आपको पढ़ाऊंगी उस समय सारा कुछ आपको एक साथ बता दूंगी, ओके। तो चलिए यहाँ पे क्या है कि in addition to these bond, इन, इन सब बॉन्ड को आप पढ़ेंगे, उसके साथ साथ आपको पढ़ना है हाइड्रोजन बॉन्ड भी यहाँ पे आएगा, ऑड इलेक्ट्रॉन बॉन्ड भी आएगा, मेटालिक बॉन्ड भी जानेंगे क्या होता है, और वंडर वाल फोर्सेज यानी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज क्या होता है, इन सब के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे अपने इस चैप्टर्स में और इस सेशन में जो हम लोग अभी पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं मोड ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन इसके अंदर, ओके। तो एक एक करके पढ़ते जाना और सबको बढ़िया से समझिएगा बच्चे, क्योंकि एक बारी ये लेक्चर मतलब आप आप बच्चे ये नहीं सोचना है आप लोगों को कि ये लेक्चर सिर्फ है इसी तरह का। आपको अगर आपने एक बार बारीकी से अच्छे तरीके से समझ लिया तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ कि केमिस्ट्री में तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम होना नहीं है। बस इसमें समझना है, इसमें घुस के समझना होगा आपको कि हाँ क्या बताया जा रहा है, क्या बता रही हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब आज का हम लोग अपना टॉपिक, यानी आज हम लोग पढ़ेंगे आयोनिक या electrovalent bond. ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Electrovalent bond या ionic bond डेफिनेशन आप लोग पहले से भी जानते हैं बच्चे, लेकिन यहाँ पे समझिए सारा कुछ, कहानी क्या है। डेफिनेशन इसका नंबर ऑफ डेफिनेशन आप लिख सकते हैं अपनी मर्जी से, जब आप समझ जाएंगे तो आप कोई भी डेफिनेशन लिख सकते हैं, लेकिन फिलहाल जो मैंने लिखा है उसे देखिए क्या है, तो आप समझने के बाद लिखेंगे तो हम मुझे भी बताइएगा, ठीक है। The chemical bonds formed as a result of the transfer of electron from one atom of an element to one atom of another element are called so. देखिए इलेक्ट्रोवैलेंट या आयोनिक नाम से ही क्लियर है, समझने की कोशिश कीजिएगा, नाम से ही क्लियर है कि बॉन्ड, ये आप अगर ionic bond लेते हैं तो आप क्या बोल सकते हैं, बॉन्ड फॉर्म्ड बिटवीन आयंस, ठीक है। तो bond formed between ions, ions दो तरीके का होता है, एक होता है पॉजिटिव आयन और एक होता है निगेटिव आयन। क्लियर, ये तो आप लोग जानते हैं। पॉजिटिव आयन को हम लोग बोलते हैं क्या, कटायन, और इसको बोलते हैं अनायन। और आप लोग जानते हैं कि कटायन कौन बनाता है, मेटल बनाता है, ठीक है, मेटल्स बनाते हैं कटायन, और जो नॉन मेटल्स होते हैं वो बनाते हैं अनायन, यानी वो इलेक्ट्रॉन। देखिए वो क्या होता है, कटायन का मतलब होता है पॉजिटिव आयन, यानी इलेक्ट्रॉन लूज करता है, और अनायन निगेटिव आयन का मतलब हो गया नॉन मेटल्स, यानी कि इलेक्ट्रॉन लेता है, निगेटिव आयन बनाता है। तो जब पॉजिटिव और निगेटिव के बीच बॉन्ड बनता है, उस बॉन्ड का नाम है ionic bond या electrovalent bond, ठीक है। ये एक ये हो गया। अब देखिए मेटल्स क्या होगा कि मेटल्स पहले पॉजिटिव आयन में कन्वर्ट होगा, जो इलेक्ट्रॉन मेटल लूज करेगा उसी इलेक्ट्रॉन को नॉन मेटल गेन करेगा, और उसके कारण दोनों अपोजिट चार्ज हो जाएंगे, एक पॉजिटिव होगा, एक क्या हो जाएगा, निगेटिव होगा। अब देखिए यहाँ मैंने आपको बताया कि कटायन कौन बनाता है, मेटल। सपोज कीजिए कि मेटल ने इलेक्ट्रॉन लूज किया, मेटल है ये, ये इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और बना लिया आपका मेटल प्लस आयन, ठीक है, यानी पॉजिटिव आयन। कोई नॉन मेटल है उसने इलेक्ट्रॉन गेन किया और आपका बनाया निगेटिव आयन। अब आप देखिए जब एम पॉजिटिव आयन एम पॉजिटिव आयन और एन निगेटिव आयन को आप एक साथ रखेंगे तो चूँकि हम लोग साइंस में पढ़ते हैं कि दो अपोजिट चार्ज एक दूसरे को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, तो पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है, उस फोर्स का नाम है, यानी ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करके बांध लेता है जिस फोर्स से, उसी फोर्स का नाम है ionic bond या electrovalent bond. बात आ रही समझ में? तो इसका डेफिनेशन ये भी हो सकता है, क्या हो इसका डेफिनेशन आप एक दूसरा भी लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, द कूलम्बिक और electrostatic force of attraction which holds the oppositively charged together called ionic और electrovalent bond. ठीक है, तो ये चीज़ क्या हो, यहाँ पे आप लोग क्या कहेंगे कि ये एक डेफिनेशन हुआ, एक डेफिनेशन ये हुआ। जब आप बात समझ गए तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपने अपने आप लिखने आ जाएगा। अब हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण, इतनी जितनी बातें मैंने अभी बताई है आप लोग को लग रहेगा, लगेगा कि सारा कुछ तो आपको आता ही है, तो आता ही है, सही बात है। लेकिन अब जो ज़रूरी है कि आ, मेटल जो है वो पॉजिटिव आयन बनाएगा कब और नॉन मेटल है वो निगेटिव आयन बनाएगा कब, तो ये सारी बातें अब आपको जाननी है। तो चलिए पहले मैं एक डेफिनेशन आपको वो वाला बता देती हूँ लिख के, आप कॉपी में बना लो नोट्स, ठीक है। तो लिखती हूँ मैं, ये देखिए, the Coulombic, Coulombic or electrostatic force of attraction which holds the oppositively charged ions together called ionic or electrovalent bond। ये मैंने आपको बता दिया है। अब देखिए इस बॉन्ड की वजह से जो कंपाउंड बन के तैयार होता है उसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड या आयोनिक कंपाउंड। इसका एग्जाम्पल है N A C L, M G O, C F two etcetera. ठीक है, तो यहाँ पे एक फॉर्मेशन मैं आपको बताऊंगी, इन जो एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिया है यहाँ पे वो कैसे बनाना है, क्योंकि आज का होमवर्क होने वाला है आपका ये सब। ठीक है, तो इसलिए थोड़ा सा मैं बता देती हूँ एक दो एग्जाम्पल, देन आफ्टर मैं आपको लास्ट में होमवर्क भी दूंगी बच्चों। तो चलिए यहाँ पे क्या है कि मान लीजिए एन ए सी एल बनाना है आपने, एन ए सी एल, हाँ, तो कैसे बनेगा, आपको मालूम है कि एन ए आपका मेटल है, क्लोरीन आपका नॉन मेटल है। ठीक है, तो एन ए सी एल बनने में सबसे पहला काम होगा कि एन ए, इसका होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। मैंने आपको पहले ही वीडियो में बोला था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना आपको आना चाहिए और एटॉमिक नंबर एटलीस्ट थर्टी तक आपको याद कर लेना है और बताना है कि मैंने याद कर लिया। ओके, तो चलिए दो आठ एक, इसका इलेवन होता है तो दो आठ एक हो गया। ये चूँकि इसके आउटर मोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन है तो ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव बनाएगा, यानी जिसके आउटर मोस्ट में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, और जिसके आउटर मोस्ट में फाइव सिक्स सेवन इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन को लेके अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लेगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा कि एक इलेक्ट्रॉन आपका निकल गया तो बना एन ए पॉजिटिव, एक इलेक्ट्रॉन निकला तो एक पॉजिटिव हुआ, और एक इलेक्ट्रॉन निकलने के कारण इसका कॉन्फ़िगरेशन पहुंच गया किसके पास, नियन, जो कि एक इनर्ट गैस है। ठीक है, ये हो गया। देन आप क्लोरीन के पास आते हैं तो क्लोरीन का सेवनटीन होता है दो आठ सात, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेगा जो इसने दिया वो ये ले लेगा और बना लेगा क्लोरीन माइनस आयन यानी अनायन। ओके, तो हो गया इसका दो आठ आठ, आर्गन के जैसा हो गया इसका। अब ये दोनों आपस में साथ आएगा और आपका एन ए प्लस, ठीक है, दो आठ है इसका, उसके बाद सी एल माइनस दो आठ आठ, ये दोनों सामने आएंगे और अट्रैक्शन होगा इन दोनों में अपोजिट चार्ज होने के कारण, और बनेगा क्या आपका N A plus C L minus. तो इस तरीके से फॉर्मेशन थ्री स्टेप्स में होता है। एक स्टेप में पॉजिटिव आयन बनता है, दूसरे स्टेप में निगेटिव आयन बनता है और तीसरे स्टेप में आप दोनों को साथ करते हैं और यहाँ पे एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है और ये बनता है। तो ये तो हो गया एक एक वाला। अगर मान लीजिए एम जी ओ है, मैग्नीशियम ऑक्साइड एम जी ओ है, तो मैग्नीशियम का क्या होता है, मैग्नीशियम के लिए क्या होता है, ट्वेल्व होता है, तो दो आठ दो, हाँ। तो यहाँ पे क्या होगा, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, तो टू इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो आपके पास टू पॉजिटिव आयन हो जाएगा, यानी दो आठ हो गया। ऑक्सीजन है आपके पास, तो ऑक्सीजन का कितना होता है, आठ होता है ना, तो दो और छः। तो ये क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन लेगा तो इसका आपका ऑक्टेट कंप्लीट होगा और ओ टू माइनस होगा। तो कितना हो गया, दो और आठ। अब इन दोनों को आप सामने लाएंगे तो ले आइए M G two plus two eight, हाँ, plus O two minus two eight. जब ये दोनों आपस में कंबाइन करेगा तो बना लेगा क्या, एम जी ओ, ठीक है। तो इस तरीके से ये भी बन गया। अब सपोज कीजिए सी ए एफ टू है, ये, ये थोड़ा डिफरेंट है, इसको बनाना है, तो आपने इसको बनाना है, इसको बनाइए, मेरे साथ ही बनाइए आप। तो ये देखिए कैल्शियम का कितना होता है बच्चों, ट्वेंटी होता है, तो दो आठ आठ दो, हाँ, तो ये आपका दो इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, माइनस हो जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ भी आप माइनस दिखाएंगे, यहाँ पे आप प्लस दिखाएंगे, ओके। आप देखिए तो कैल्शियम टू प्लस चार्ज हो गया और इसका configuration becomes to two eight eight, okay. Now F है, फ्लोरीन का नाइन होता है यानी टू और सेवन। तो ये क्या करेगा, अब आप यहाँ ध्यान देंगे, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक फ्लोरीन होगा तो वो एक ही इलेक्ट्रॉन लेगा। तो यहाँ पे आप दिखाएंगे कि इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया और एफ माइनस बना, यानी ध्यान रखना है, ऐसा नहीं कि आपने यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन निकला है तो यहाँ एक फ्लोरीन तो एक ही इलेक्ट्रॉन लेगा, इसलिए दो इलेक्ट्रॉन लेने के लिए दो फ्लोरीन को आना पड़ेगा। तो अब जब हम लोग थर्ड स्टेप में आएंगे यहाँ, तो हम लोगों को अपना ध्यान रखना है क्या कि आप लिखेंगे ऐसे सी ए टू प्लस, तो कितना है दो आठ आठ plus two F minus two होगा, तब आपका दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जाएगा और आपका बनेगा क्या, C A two plus two F minus, ठीक है। ये भी आप छोड़ सकते हैं लिख के, ये भी electrovalent bond है, या आप इसको लिख सकते हैं C A two plus F minus two. Okay, clear. तो देखिए आपको होमवर्क मैं दे रही हूँ इसी से रिलेटेड, आप लोग बना के अगर आप वीडियो देखते हैं तो आप इसका होमवर्क कीजिएगा। A L two O three आप खुद से बनाइएगा, मैंने समझाया है आपको कि कितना एलिमेंट होगा तो कितना इलेक्ट्रॉन लेगा, उसके अकॉर्डिंग आप इसको ड्रॉ करेंगे, मतलब पहले ये लिखेंगे, ये लिखेंगे और तब यहाँ पे आके आपको जो भी करना होगा आप करेंगे, और आप बना के ज़रूर बताएंगे मुझे A L two O three का, ठीक है। तो ये हो गया एक जनरल कि आप, अ, इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड कैसे ड्रॉ होता है, पॉजिटिव आयन, निगेटिव आयन और ये सब होने के बाद होता है। अब यहाँ पे एक चीज़ है, इलेक्ट्रोवैलेंसी वर्ड भी आएगा। तो इलेक्ट्रोवैलेंसी क्या है, तो पहले समझ लीजिए। इलेक्ट्रोवैलेंसी का मतलब होता है कोई भी एटम जितना इलेक्ट्रॉन लूज करता है या फिर गेन करता है वही उसकी इलेक्ट्रोवैलेंसी होती है। मान लीजिए सोडियम एक इलेक्ट्रॉन लूज करता है, इसकी इलेक्ट्रोवैलेंसी एक, ठीक है। को क्लोरीन अपना एक इलेक्ट्रॉन लेता है तो इसका भी इलेक्ट्रोवैलेंसी वन। अब आप यहाँ आइए, देखिए मैग्नीशियम और ऑक्सीजन का भी इलेक्ट्रोवैलेंसी कितना हो जाएगा, मैग्नीशियम भी दो इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो मैग्नीशियम का भी दो और ऑक्सीजन का भी दो, क्योंकि ये दो इलेक्ट्रॉन लेता है। लेकिन इस केस में जब हम लोग पहुंचते हैं थर्ड नंबर पे, ध्यान से समझ लीजिए, फिर मैं आपको डेफिनेशन लिखा दूंगी। कैल्शियम दो इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो इसका इलेक्ट्रोवैलेंसी दो, लेकिन फ्लोरीन क्या होता है, एक ही इलेक्ट्रॉन लेता है, दो फ्लोरीन आता है दो इलेक्ट्रॉन लेने के लिए, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन सॉरी एक फ्लोरीन एक ही इलेक्ट्रॉन लेता है, दैट्स वाई इट्स इसका क्या होगा, इलेक्ट्रोवैलेंसी वन ही होगा। बात आ गई समझ में। अब उसका आप लोगों को ना डेफिनेशन लिख लेना है, ठीक है, मैं लिख के आपको बताती हूँ। तो ये देखिए इलेक्ट्रोवैलेंसी क्या है, the number of electrons that an element of sorry the number of electrons that an atom of an element loses or gain to form an electrovalent bond is called its electrovalency. समझ गए, इलेक्ट्रोवैलेंसी जो है एलिमेंट का is the number of unit charge, यानी पॉजिटिव और निगेटिव होता है इलेक्ट्रोवैलेंसी, ठीक है। जैसे देखिए अभी जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था वहाँ पे कि कैल्शियम का टू चार्ज है, टू पॉजिटिव, यानी कैल्शियम का इलेक्ट्रोवैलेंसी कितना हो जाएगा, इलेक्ट्रोवैलेंसी टू, लेकिन ये क्या होगा, पॉजिटिव। और फ्लोरीन का इलेक्ट्रोवैलेंसी वन, लेकिन कैसा, निगेटिव। ओके, तो ये हो गया इलेक्ट्रोवैलेंसी। यानी आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि किस कोई भी एलिमेंट का एक एटम जितना इलेक्ट्रॉन लूज करता है या गेन करता है, वही नंबर जो उसका होगा वो आपका क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोवैलेंसी होगा। ठीक है, क्लियर। अब देखिए अभी यहाँ पे आप ये मैंने आपको बार बार बताया कि यहाँ पे क्या होता है, नॉन मेटल्स जो है इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है, नॉन मेटल्स जो होता है वो इलेक्ट्रो निगेटिव आयंस बनाता है, है ना। तो आप ये भी एक डेफिनेशन अपने मन से कर सकते हैं। यहाँ पे आप सोचिए कि क्या डेफिनेशन हो सकता है, मेटल्स और नॉन मेटल्स की बात मैं बार बार कर रही हूँ। तो ये आपका टास्क हुआ कि आप, तो आज हम लोगों ने पढ़ लिया क्या क्या ionic bond क्या है, ionic bond कैसे बनता है, इलेक्ट्रोवैलेंसी क्या है, ये सारा कुछ हम लोगों ने आज जाना। अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे factor influencing the formation of electrovalent bond, कि क्या क्या फैक्टर है जिस पे डिपेंड करता है electrovalent bond का बनना। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है, इसलिए मैंने आज के वीडियो में उसे नहीं डाला है, क्योंकि अगर उसी दिन जिस दिन मैं डालूंगी उस दिन आप एकदम रिफ्रेश रहना और उसको सीखना, ताकि कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में पूरा खटाखट घुसता चला जाए। तो ठीक है, तो आपको फैक्ट आगे भी पढ़ाई जारी रखनी है तो आप मेरे साथ जुड़ जाइए और बेल आइकन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और लाइक शेयर भी कर दीजिए बच्चों। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you, take care.